नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. अगर आप रोजगार की तलाश कर रहे हैं तो Bihar सरकार ने एक बार फिर से इस विभाग में बड़े पैमाने पर रोजगार निकालने का फैसला लिया है, यानी कि नौकरी देने का फैसला लिया है। Bihar में लगातार Bihar के युवाओं को नौकरी मिल रही है। एक तरफ जहां शिक्षक बहाली हो, Bihar पुलिस हो, वहीं अब ये विभाग Bihar के डिप्टी cm tejashwiyadav का विभाग है। हम बात कर रहे हैं स्वास्थ्य विभाग की। Bihar के शिक्षा विभाग, Bihar पुलिस समेत सरकार के अन्य विभागों के बाद अब स्वास्थ्य विभाग में बहाली की प्रक्रिया शुरू कर दी है। विभाग में लगभग डेढ़ लाख पदों पर भर्तियां होंगी। इसका प्रस्ताव वित्त विभाग को भेज दिया गया है। जल्द ही इसे कैबिनेट में ले जाया जाएगा। इसके बाद बहाली की औपचारिक प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार विभाग में डॉक्टर, असिस्टेंट प्रोफेसर, विशेषज्ञ चिकित्सक, जूनियर डॉक्टर, सीनियर रेजिडेंट के अलावा पैरामेडिकल स्टाफ और अन्य स्वास्थ्य कर्मियों की बहाली होगी। बहाली पर होने वाले खर्चे की मंजूरी वित्त विभाग ने ली जा चुकी है। इस मामले में विभाग ने प्रस्ताव वित्त विभाग को भेज दिया है। वित्त विभाग के कुछ सवाल पूछे गए हैं, उन प्रश्नों का जवाब स्वास्थ्य विभाग की ओर से भेजा जा रहा है। इसके बाद वित्त विभाग की ओर से विधिवत मंजूरी मिल जाएगी और वित्त विभाग के मुहर लगने के बाद कैबिनेट में ले जाया जाएगा। राज्य कैबिनेट की मंजूरी मिलने के बाद बहाली की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। पब्लिक हेल्थ कैडर, इसमें एमडी और पीजी पास चिकित्सक रहेंगे। ये प्रखंड और जिला अस्पतालों में चल रही योजनाओं का क्रियान्वयन करेंगे। ट्रेनिंग में इसकी जो मेडिकल कॉलेज के अध्यापक के लिए कैडर होगा, इस कैडर के माध्यम से वैश्विक महामारी से निपटने के लिए सुविधा होगी। साथ ही कैडर में इन दिनों तेजी से बढ़ रही स्वास्थ्य समस्या मसलन डायबिटीज, हाइपरटेंशन, कैंसर और मेंटल हेल्थ के समर्पित व्यवस्था रहेगी। हेल्थ मैनेजमेंट में इसमें पीजी पास सत्तर फीसदी चिकित्सक होंगे, जबकि तीस फीसदी पदों पर एमबीए पास अभ्यर्थी से भरा जाएगा और साथ ही साथ ये अस्पताल का प्रबंध संभालेंगे। इसलिए इसमें पीजी पास क्लिनिक मेडिसिन, स्त्री रोग और सर्जन आदि चिकित्सकों को रखा जाएगा। साथ ही साथ स्वास्थ्य प्रबंधन और चिकित्सक स्वर के लिए अलग-अलग निदेशालय भी होंगे। प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस शिक्षकों की नियुक्ति Bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से इस साल हुई है। वहीं माध्यमिक और उच्च माध्यमिक और मध्य में एक लाख बीस हजार शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया Bihar लोक सेवा आयोग के माध्यम से शुरू कर दी गई है। Bihar पुलिस में भी इसी साल बारह हजार नौ सौ छब्बीस विभिन्न पदों पर बहाली की गई है और अब शिक्षा विभाग और Bihar पुलिस के बाद स्वास्थ्य विभाग बम्पर बहाली निकालने वाला है और इस बहाली से Bihar के जितने भी और बेरोजगार युवा हैं जो लगातार रोजगार की तलाश कर रहे हैं और इस बहाली की लगातार वो कोशिश कर रहे थे और उनका इंतजार कर रहे थे, तो आने वाले दिनों में उनका ये इंतजार खत्म होने वाला है। बस नीतीश कैबिनेट की बैठक में इस प्रस्ताव को अगर मंजूरी मिल जाती है तो इसकी प्रक्रिया भी शुरू कर दी जाएगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहें News4Nation.